हे दोस्तों welcome back to my channel garden and natures lover. में आई होप आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सो ये जो मेरा एरेका पाम का प्लांट है, आप देख सकते हैं इसके लीव्स जो है बर्न होने लग गई है। इसका लीफ का टॉप पार्ट जो है बर्न होने लग गई है। मोस्टली एरेका पाम आपका इंडोर प्लांट होता है या फिर सेमी शेडेड एरिया में लगाए जाने वाला प्लांट होता है। अगर बाहर लगाते भी है तो ऐसा इनडायरेक्ट धूप ना पड़े ऐसे जगह पे लगाई जाती है। अगर हम पॉट में इस प्लांट को लगाते हैं तो बहुत टाइम ऐसे देखने को मिलता है इसके जो लीव्स है वो बर्न होने लग जाती है, जलने लग जाती है। गर्मी का सीज़न है सो मोस्टली ये चीज़ देखने को मिलती ही है समर सीज़न में। सो देखिए जितने भी लीव्स के डैमेज लीव्स होते हैं, जितने भी लीव्स जल जाते हैं या ऊपर का पोर्शन होता है उसको कट करके फेंक देना चाहिए। सो देखिए यहाँ पे मेरे लीव्स जो है ना ग्रो होने लग गए हैं, एरेका पाम के नए नए लीव्स निकल रहे हैं। सो जितने भी डैमेज पार्ट है पहले तो आप उसको कट करके फेंक दीजिए, क्योंकि ये जो लीव्स है, क्योंकि इसमें कुछ कुछ लीव्स जो है ना हरा है, सो उसको फूड मटेरियल प्लांट को देना ही पड़ता है। तो बेस्ट है कि आप ऐसे लीफ को हटा दें जो इन्फेक्टेड है या फिर डैमेज है। उससे क्या होगा, आपका जो नए लीव्स का ग्रोथ हो रहा है या नहीं हो रहा होगा लीव्स का ग्रोथ, तो उस टाइम पे क्या होगा, फूड मटेरियल उसी लीव्स को देंगे या फिर ग्रोथ पार्ट को देंगे, जिससे आपका प्लांट और जल्दी ठीक होगा, बुशी होगा। सो यहाँ पे मैं सारे जितने लीव्स डैमेज है उसको मैं हटा दे रही हूँ। जैसे थोड़े थोड़े ऊपर से बर्न हो गए तो उसको भी मैं कट कर दे रही हूँ इस तरीके से, आप देख सकते हैं। उसी तरीके से आप भी घर में अगर आपके प्लांट में इस तरीके से हो रहा है तो जितने भी लीव्स डैमेज है पहले तो आप उसको हटा दीजिए, जितने भी है, भले ही से आपके प्लांट में चार पांच लीफ ही क्यों ना बचे, क्योंकि इसमें जो जितने लीव्स हैं ना डैमेज डैमेज, वो क्या होता है आपके लीफ को और ज़्यादा, सॉरी प्लांट को डैमेज करती है। तो बेटर है कि आप जितने ख़राब पत्ते हैं, जैसे ये देखिए, तो इसको मैं पूरा कट नहीं करूँगी, इसके पूरे ब्रांच को मैं कट नहीं करूँगी, पूरे लीफ को जितना जितना ऊपर से बर्न हो गया उतना ही मैं करूँगी, क्योंकि अगर मैं पूरा भी लीव्स को कट कर दूँगी ना तो फिर प्लांट को ग्रो होने में भी दिक्कत होगी, क्योंकि इसको फूड मटेरियल चाहिए होगा और लीव से ही इनका फूड मटेरियल बनता है। सो ये तो हो गया कि सारे लीव्स को आप हटा दिए, जितने भी लीव्स होते हैं हटा दिए। अब बात करते हैं कि इसमें आप कौन सा फर्टिलाइज़र डालें या फिर कौन सी दवाई डालें कि जिससे ये जल्दी ठीक हो जाए और वेजिटेटिव ग्रोथ बहुत अच्छे से हो जाए। हालांकि areca palm flowering fruiting plant तो है नहीं, इसके लीव्स में ही अट्रैक्शन ज़्यादा होती है। शो प्लांट है, ऑर्नामेंटल प्लांट है, तो मेन इसका लीफ ही होता है, तो इसका लीफ शाइनी एंड ग्रो अच्छे से हो जाए। मैं यहाँ पे उन्नीस उन्नीस का यूज़ कर रही हूँ। उन्नीस उन्नीस क्या होता है ना, इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश तीनों पाया जाता है, जो कि प्लांट के ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है, शाइनी होता है प्लांट आपका, एक रेशियो, इक्वल रेशियो होता है। सो आप 19-19 का ऐसे यूज़ कर सकते हैं, चाहे आपको डायरेक्टली पाउडर यूज़ करना है या फिर पानी में घोल के भी दे सकते हैं। सो एक हिसाब से मेरा यहाँ पे पानी में घोल के ही मैं दे रही हूँ। इस तरीके से आप इसमें रूट में दे सकते हैं, इवन इसमें लीफ में भी स्प्रे कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे अभी लीफ में नहीं स्प्रे कर रही हूँ क्योंकि इसका जो लीफ है ना अभी नया नया लीव्स निकलना स्टार्ट हो गया है। सो मैं अभी लीफ में इसमें स्प्रे नहीं करूँगी। इसमें लीफ में मैं यहाँ पे फंजीसाइड का स्प्रे करूँगी क्योंकि लीफ में थोड़ा थोड़ा लीफ स्पॉट का भी अटैक हो रहा है। सो यहाँ पे देखिए मैं पानी ले ली हूँ, हाफ लीटर पानी ली हूँ और यहाँ पे साफ ली हूँ। साफ बोलते हैं ना, साफ से ही पता होता है, पूरा साफ हो जाता है पत्ते, एकदम क्लीन एकदम शाइनी रहती है। हर पंद्रह दिन के अंतराल पे या फिर महीने में आप एक बार ज़रूर इंडोर प्लांट में साफ का स्प्रे ज़रूर करें। फंजीसाइड जो होता है साफ बहुत अच्छा होता है। इस तरीके से अच्छे से वेल तरीके से मिक्सअप कर ले। हो सके तो थोड़ा इसमें उन्नीस उन्नीस का सॉरी मतलब इसमें चिपकू का यूज़ कर सकते हैं आप। चिपकू से क्या होता है ना, जैसे इसके पत्ते बहुत शाइनी होते हैं, एकदम चिकने टाइप के होते हैं, तो इसमें स्प्रे करने से जो इसका एकदम से चिपकता नहीं है, तो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पे यूज़ नहीं कर रही हूँ, मेरे पास अभी फ़िलहाल है नहीं। सो, यहाँ पे देखिए जो इसमें लीफ स्पॉट लगता है ना, तो लीफ स्पॉट को भी कंट्रोल करने में, क्योंकि इसमें कार्बनडाजिम एंड मैंकोजिब दोनों पाया जाता है, जो कि फंगल के कंट्रोल के लिए बहुत सही होता है। इवन then जब आप इस तरीके से लीफ बर्न भी होने लग जाए तो थोड़ा सा क्या होता है ना, प्लांट एकदम कमज़ोर होता है, तो उस टाइम पे क्या होता है, इसको न्यूट्रिशन एंड प्रॉपर ट्रीटमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। सो अगर आपके प्लांट में इस तरीके से होता है तो आप इस तरीके से स्प्रे कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, इसमें पाँच मिनट के अंतराल पे दो बार स्प्रे कर रही हूँ। क्यों? क्योंकि इसमें ना अच्छे से कंट्रोल हो जाएगा। सो यहाँ पे मेरा थोड़ा सा घोल बच गया है, तो मैं इसको एकदम पतला लिक्विड बना के इसको रूट में दूंगी। अगर आपके पास नहीं बचता है तो ठीक है, आप इस तरीके से पानी में घोल के इसमें रूट में दीजिएगा। क्या होता है, रूट में कभी-कभी होता है फंगल इफेक्ट होता है, रॉट का होता है, कभी-कभी जैसे इसके रॉट्स हो जाते हैं, गलने लग जाता है, तो ये क्या होता है, कंट्रोल करता है। तो आप इस तरीके से रूट में भी थोड़ा-थोड़ा हर पंद्रह दिन के अंतराल पे या महीने में एक बार दे सकते हैं। हमेशा इस चीज़ का ख्याल रखिएगा कि कभी भी इसका सॉइल पूरी तरह ड्राई ना हो जाए, क्योंकि इससे क्या होता है, अगर अप एंड डाउन होते रहती है तो इसका रूट में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, सूखने लग जाता है, और अगर इसका रूट एक बार सूख जाता है तो इस प्लांट को बचा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। सो हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इसकी जो सॉइल है हमेशा नमी बनी रहे, सूख ना जाए, क्योंकि ये सूखा बर्दाश्त नहीं कर सकता है, प्लांट को डेड कर देता है। तो हमेशा मिट्टी में पानी देते रहिएगा। हर दिन में एक बार। गर्मी का सीज़न है तो आप उस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिएगा। हो सके तो अगर आप इंडोर एरिया में रखे हैं या सेमी शेड एरिया में रखे हैं, आपका पॉट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर पॉट छोटा है तो आप देख के इसमें पानी दो बार भी दिन में दे सकते हैं। अगर पॉट साइज़ बड़ा है, प्लांट भी बड़ा है, क्योंकि उसमें फूड मटेरियल बनाने के लिए भी पानी सोख लेता है, इवापोरेट हो जाता है। सो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।